नमस्कार, आपका स्वागत है Asia News India में, आपके साथ मैं पूनम। मणिपुर में तीन मई से शुरू हुई हिंसा के पचास दिन पूरे हो गए हैं, लेकिन हालात खराब बने हुए हैं। यहाँ रोजाना ही फायरिंग या ब्लास्ट की घटनाएं हो रही है। गुरुवार सुबह पाँच बजे इम्फाल वेस्ट जिले के नॉर्थ बोलजांग में अज्ञात लोगों और असम राइफल्स ट्रुप के बीच फायरिंग हुई। इससे पहले बुधवार रात विष्णुपुर में कार विस्फोट में तीन लोग घायल हुए, जबकि बुधवार शाम करीब पौने छह बजे इम्फाल ईस्ट जिले में ऑटोमेटिक स्मॉल आर्म्स के शॉट फायर किए गए। हालात देखते हुए गृह मंत्री अमित शाह ने शनिवार चौबीस जून को दिल्ली में सर्वदलीय बैठक बुलाई है। इस बैठक को कांग्रेस ने बहुत लेट और नाकाफी बताया है। कांग्रेस का कहना है कि अगर मणिपुर के लोगों के साथ बातचीत की कोशिश दिल्ली में बैठकर की जाएगी तो इसमें गंभीरता नहीं दिखेगी। कांग्रेस महासचिव के सी वेणुगोपाल ने कहा कि सरकार तब जागी है जब सोनिया गांधी ने मणिपुर के लोगों को संबोधित किया। इस गंभीर समस्या पर होने वाली बैठकों से पीएम का दूर रहना उनकी कायरता दिखाता है। इससे पता चलता है कि वे अपनी असफलताओं का सामना नहीं करना चाहते हैं। जब कई नेताओं ने कई बार उनसे मिलने की कोशिश की तब भी वे समय नहीं निकाल सके। उन्होंने कहा कि अमित शाह जब से मणिपुर का दौरा करके लौटे हैं तब से हालात और बिगड़ गए हैं। उनके दौरे से कोई बात नहीं बनी। वेणुगोपाल ने सवाल भी उठाया कि ऐसे हालात में मणिपुर की पक्षपात करने वाली सरकार को न हटाना और राष्ट्रपति शासन लागू न करना एक मजाक जैसा लग रहा है। इसी के साथ बने रहे Asia News India के साथ। धन्यवाद।